गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar daroga mains का Practice set 07 जो कि Eduteria Vol 1 के बुक से चलाया जा रहा है। इससे पहले कि ऑलरेडी 1 से 6 तक के सारे सेट अपलोडेड हैं, अगर आप नहीं देखे तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म वॉल्यूम 2 के और कुछ अन्य, अ, Bihar daroga mains के सेट अवेलेबल हैं, आप जाके वहां से देख सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस दर्रे से होकर लेह जाने का रास्ता है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रा से ही क्या है, जोजिला दर्रा से ही लेह जाने का रास्ता है। ये जो जोजिला दर्रा है ये श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। ठीक है, जोजिला दर्रा से याद रखिएगा कि 19 मई 2018 को जम्मू एंड कश्मीर के लेह में एशिया का सबसे बड़ा सुरंग जोजिला सुरंग का भी शिलान्यास किया गया है। बनिहाल दर्रा से याद रखिएगा, बनिहाल दर्रा जो है वो जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। सिपकीला दर्रा जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है और सतलज नदी इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। ठीक है, और जलपेजा दर्रा से याद रखिएगा ये सिक्किम में स्थित है और ये सिक्किम को लहासा से जोड़ता है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है। कर्नाटक राज्य को आईटी पावर हाउस या सिलिकॉन स्टेट के नाम से पुकारा जाता है और कर्नाटक राज्य में ही सिलिकॉन वे-, अ, घाटी है जो किसको बोला जाता है, बेंगलोर शहर को बोला जाता है। कर्नाटक से याद रखिएगा, कर्नाटक के सीएम का नाम है बी एस येदियुरप्पा और यहाँ के गवर्नर का नाम है वजुभाई वाला। क्लियर है। कर्नाटक से एक और चीज याद रखिएगा, कर्नाटक जो है वो मक्का उत्पादन में, कॉफी उत्पादन में, सूरजमुखी उत्पादन में, ये सारे उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number third. Question number third कह रहा है निम्न में से कौन धौलाधर श्रेणी क्षेत्र की एक प्रमुख जनजाति है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गद्दी। धौलाधर देखिए श्रेणी की अगर प्रमुख कुछ जनजातियों की बात करते हैं तो वो है गद्दी, लद्दाखी, गुज्जर, बकरवाल, ये सब कुछ जनजातियां हैं जो धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजातियां हैं। ठीक है, और ऑप्शंस की अगर बात करते हैं, लेपचा जनजाति की बात करते हैं तो ये सिक्किम में है, थारू जनजाति उत्तराखंड में, और संथाल जनजाति की बात करते हैं तो ये झारखंड की सर्वप्रमुख जनजाति है और ये बंगाल, उड़ीसा और आसाम में भी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 4। Question number 4 कह रहा है लूनी नदी के संदर्भ में सही कथन चुने। लूनी नदी के संदर्भ में अगर सही कथन चुनना है तो देखिए लूनी नदी बहकर खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है, ये नहीं है। यह बहकर कच्छ की खाड़ी में जाकर मिल जाती है, नहीं। यह कच्छ की रन की दलदली भूमि में विलुप्त हो जाती है, ये सही आंसर है। लूनी के बारे में यह सही कथन है कि यह जो लूनी नदी है वो कच्छ की रन की दलदली भूमि में विलुप्त हो जाती है। अगर लूनी नदी की हम बात करते हैं तो लूनी नदी जो है वो अजमेर के दक्षिण पश्चिम में अरावली श्रेणी से निकलती है और प्रवाहित होने के पश्चात यह कच्छ के दलदली क्षेत्र में विलुप्त हो जाती है। क्लियर है। लूनी नदी से एक चीज याद रखिएगा अत्यधिक लवणता के कारण, मतलब इस नदी में बहुत ज़्यादा लवणता पाई जाती है नदी के पानी में, और इसी अत्यधिक लवणता के कारण इसका नाम लूनी पड़ा था। एक चीज लूनी नदी से और याद रखिएगा, जो कालिदास थे, कालिदास ने लूनी नदी को अंतःसलीला कहा था, अंतःसलीला कहा था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number five. Question number five कह रहा है दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? तो दामोदर नदी की अगर बात करते हैं तो ये हुगली की सहायक नदी है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? अगर हम दामोदर नदी की बात करते हैं तो इसका जो उद्गम स्थान है वो छोटा नागपुर के पठार से होता है, और यह नदी जो है वो हुगली की सबसे बड़ी सहायक नदी है। और इससे याद रखिएगा दामोदर नदी से कि इसी नदी पर देश की प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना दामोदर नदी घाटी परियोजना लगाया गया था। अगर हम बात ये तो कहते हैं कि दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है, तब तो हुगली की सहायक नदी है, लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दामोदर नदी की सहायक नदी कौन कौन है, तो दामोदर नदी की सहायक नदियां हैं बराकर, कोनार, जमुनिया, ये सब दामोदर नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है फूलों की घाटी अवस्थित है। तो देखिए फूलों की घाटी जो है वो उत्तराखंड में स्थित है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इसको याद रखिएगा फूलों की घाटी को यूनेस्को ने विश्व धरोहर में भी शामिल कर लिया है। क्लियर है? अगर हम बात और ऑप्शंस की करते हैं, उत्तराखंड में फूलों की घाटी के साथ साथ यहाँ से याद रखिएगा जिम कॉर्बेट, गंगोत्री, नंदा देवी, राजा जी, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में है। अगर हम बात हिमाचल प्रदेश की करते हैं तो हिमाचल प्रदेश से याद रखिएगा बृहद हिमालय, इंदर किला, पीन घाटी, सिमालबारा, ये सब हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगर हम बात जम्मू कश्मीर की करते हैं तो जम्मू कश्मीर से याद रखिएगा सलीम अली, हेमिस, किश्तवाड़, ये सब जम्मू कश्मीर में है। अगर हम बात केरल की करते हैं तो केरल से याद रखिएगा पेरियार, साइलेंट वैली, अनाईमुडी, इबारीकुलम, ये सब केरल में स्थित है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है सूची एक को सूची देव के साथ सम्मिलित कीजिए। देखिए नोकरेक की बात करते हैं तो ये मैच करेगा मेघालय के साथ। ये जैव संरक्षित क्षेत्र है, मेघालय में स्थित है और इसको 2009 में नोकरेक को यूनेस्को सूचीबद्ध किया था। ठीक है, अगर हम बात सिमलीपाल की करते हैं तो ये उड़ीसा में है और इसको भी 2009 में यूनेस्को सूचीबद्ध किया गया था। अगर हम बात अगस्त मलाई की करते हैं तो अगस्त मलाई, देखिए अगस्त मलाई ये इसके साथ मैच करेगा, लेकिन यहाँ केरल होना नहीं चाहिए, अगस्त मलाई तमिलनाडु होना चाहिए। ठीक है, अगस्त मलाई तमिलनाडु के साथ मैच करेगा और इसको 2016 में यूनेस्को के द्वारा सूचीबद्ध किया गया था। और ये जो है वो है अचान कमार, ये अचान कमार है, अचान कमार मैच करेगा किसके साथ, ये एमपी और छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के साथ, और इसको 2012 में यूनेस्को के द्वारा सूचीबद्ध किया गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है दक्षिण एवं एशिया में निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश है। देखिए स्थलरुद्ध देश आप लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूं, स्थलरुद्ध देश का मतलब वैसा देश जो चारों ओर से सिर्फ स्थल से घिरा हुआ देश होता है, उसी को हम लोग स्थलरुद्ध देश कहते हैं। या यहाँ पूछ रहा है दक्षिण पूर्व एशिया का, तो दक्षिण पूर्व एशिया का लाओस जो देश है वो क्या है, स्थलरुद्ध देश है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम बात एशिया महाद्वीप में करते हैं तो एशिया महाद्वीप में जो स्थित स्थलरुद्ध देश है वो है Afghanistan, Bhutan, Laos, Nepal, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Mongolia, Turkmenistan, ये सब एशिया महाद्वीप के कुछ स्थलरुद्ध देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है? तो देखिए अगर हम बात कैस्पियन सागर की करते हैं तो कैस्पियन सागर क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा झील है, ठीक है। और इसकी जो सीमाएं हैं वो पांच देशों के साथ लगी हुई है। वो पांचों देश कौन कौन से हैं? अजरबैजान, रूस, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान और ईरान। ये पांच देश हैं जिसमें इराक नहीं शामिल होता है। तो कैस्पियन सागर की जो सीमा है वो इराक से नहीं लगती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कैस्पियन सागर से याद रखिएगा ये क्षेत्रफल की दृष्टि में विश्व का सबसे बड़ा झील है और इसकी जो औसत गहराई है वो अप्रॉक्स चार छः सौ चार फीट के आसपास है। क्लियर है। इसका कोई भी बाह्य गमन नहीं है। बाह्य गमन नहीं है कहने का मतलब है इसका जो पानी है वो कहीं नहीं जाता है, इसका पानी जो है वो सिर्फ और सिर्फ बाष्पीकरण के द्वारा बाहर जाता है और इसके पानी का बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सम्मिलित नहीं है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में अगर हम बात करते हैं तो इरिट्रिया सम्मिलित है, सोमालिया सम्मिलित है, तंजानिया नहीं है, जिबूती भी है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में तंजानिया सम्मिलित नहीं है। क्लियर है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका की अगर हम बात करते हैं मतलब सोमाली प्रायद्वीपीय पूर्वी अफ्रीका महाद्वीप में सिंह के आकार का एक तिकोया निकला हुआ भाग है, उसी को हम लोग हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन अटकामा के संबंध में सही नहीं है? तो देखिए यह दक्षिण अमेरिका में स्थित है, बिल्कुल सही है। यह संसार का सबसे शुष्क मरुस्थल है, यह भी सही है। यह दक्षिणी चिली में स्थित है, नहीं ये गलती है, यह दक्षिणी चिली नहीं उत्तरी चिली में स्थित है। क्लियर है। इसमें नाइट्रेट के प्रचुर भंडार है, यह भी बिल्कुल सही है। ठीक है। और ये जो मरुस्थल है वो कहाँ? दक्षिणी चिली में नहीं, उत्तरी चिली में स्थित है। कुछ और मरुस्थल जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं उस जैसे कि वो मैं रिपीट करता हूँ, बोलता हूँ, आप लोग उसे कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे कि है एक गिब्सन मरुस्थल, ये ऑस्ट्रेलिया में है। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ये भी ऑस्ट्रेलिया में है। गोई मरुस्थल जो मंगोलिया में है। तो ये सब कुछ मरुस्थल हैं जो जनरली फ्रिक्वेंटली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है होंडुरस देश की राजधानी है। तो होंडुरस देश की राजधानी क्या है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Tegucigalpa. Tegucigalpa जो है वो होंडुरस की राजधानी है। ठीक है। अगर हम बुडापेस्ट की बात करते हैं तो बुडापेस्ट किसकी राजधानी है? आ, हंगरी की। ठीक है। क्यूबा की बात करते हैं तो क्यूबा, आ, क्यूबा किसकी राजधानी है? सॉरी, क्यूबा की राजधानी कहाँ है? हवाना है। ठीक है। और आ, लिब्रेरी की अगर बात करते हैं तो हो जाएगा गेबॉन। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है सूची एक एवं सूची दो को सम्मिलित करें। सूची एक और सूची दो को सम्मिलित करना है। देखिए अगर हम बात करते हैं कोसिस्को की तो ये किसके साथ मैच करेगा? ये मैच करेगा ऑस्ट्रेलिया के साथ। कोसिस्को जो है वो ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा पर्वत है और इसकी जो हाइट है वो दो हज़ार दो सौ मीटर है। ठीक है, मैकिनले की बात करते हैं तो ये उत्तरी अमेरिका का सर्वोच्च पर्वत है। ठीक है, और इसकी हाइट कितनी है? 6190 मीटर है। अगर हम बा, बात अल्बुबुस की करते हैं तो अल्बुबुस रूस और यूरोप का सर्वोच्च पर्वत है, तो ये मिलेगा जाके यूरोप से, और इसकी जो हाइट है वो है 5642 मीटर। ठीक है, और किलिमंजारो की बात करते हैं तो किलिमंजारो ये तंजानिया में स्थित है, मतलब अफ्रीका का ये सबसे ऊंचा पर्वत है, तो ये जाके अफ्रीका में मिलेगा और इसकी हाइट है 5895 मीटर। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है बिहार के किस पक्षी विहार की गणना विश्व के वेटलैंड के रूप में की जाती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, काबर पक्षी विहार की जो गणना है वो विश्व के वेटलैंड से की जाती है। और ये काबर पक्षी विहार है कहाँ? बिहार के बेगूसराय जिले में ये स्थित है। ठीक है, और इसे पक्षी विहार की मान्यता कब मिली थी काबर पक्षी विहार को? 1989 में इसे पक्षी विहार की मान्यता मिली थी। और इससे यहाँ होता क्या है, मंगोलिया और रूस, मतलब जो साइ-, साइबेरिया क्षेत्र है वहाँ से हजारों किलोमीटर दूरी तय करके प्रवासी पक्षी जो है वो ये काबर पक्षी विहार में पहुँचते हैं, इसीलिए इसको वेटलैंड के रूप में जाना जाता है। ठीक है, अगर हम बात बक्सर पक्षी विहार की करते हैं तो ये आप लोगों को पता ही होगा कि ये बिहार के बक्सर जिला में है और 25 किलोमीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में विकसित किया गया है। अगर हम बात गोगाबिल की करते हैं तो ये गोगाबिल कटिहार में है। ठीक है, और ये जो है कुशेश्वर पक्षी विहार, ये बिहार के दरभंगा जिले में स्थित है और ये उत्तर भारत का सबसे बड़ा पक्षी विहार भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है बिहार में नेशनल जूट मैन्युफैक्चरिंग मिल कहाँ पर है? तो बिहार में जो नेशनल जूट मैन्युफैक्चरिंग मिल है वो है कटिहार में, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, बिहार में जूट उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए ही नेशनल जूट मैन्युफैक्चरिंग मिल की स्थापना की गई थी, जिसका मुख्यालय कहाँ है? कटिहार में स्थित है। अगर हम बात जूट की करते हैं तो जूट से याद रखिएगा पूरे वर्ल्ड में भारत सबसे ज़्यादा जूट का उत्पादन करता है और पूरे भारत में पश्चिम बंगाल जो है वो सबसे ज़्यादा जूट का उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है बिहार के कितने जिले झारखंड राज्य से स्पर्श करते हैं? ठीक है, तो बिहार के कुल 8 जिले जो हैं वो झारखंड राज्य से स्पर्श करते हैं। वो 8 जिले हैं रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 8 जिले। और बिहार राज्य की सीमा लगती है किसके किससे, ये भी याद रखिएगा। अगर हम बात बिहार राज्य की सीमा की बात करते हैं तो बिहार राज्य के पश्चिम में है उत्तर प्रदेश, उत्तर में है नेपाल, पूरब में है पश्चिम बंगाल और दक्षिण में है झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है भीतरकनिका अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भीतरकनिका अभ्यारण्य जो है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और भीतरकनिका अभ्यारण्य से एक चीज याद रखिएगा, ये मगरमच्छ प्रजनन परियोजना के अंतर्गत भारत का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। ठीक है, और ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं, अगर कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक से याद रखिएगा बांदीपुर, बनेरघट्टा, नागरहोल, कुंदेरमुख, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में हैं। अगर हम बात आसाम की करते हैं तो आसाम से याद रखिएगा काजीरंगा, मानस, नामेरी, औरंग। उड़ीसा से याद ही रखिएगा भीतरकनिका एक, और एक और याद रखिएगा सिमलीपाल, जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। मध्य प्रदेश की अगर बात करते हैं तो मध्य प्रदेश से याद रखिएगा कान्हा, माधव, पन्ना, सतपुड़ा, बांधवगढ़, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 जो हाल ही में जारी की गई है वो इस श्रेणी की कौन सी रिपोर्ट है। देखिए भारत वन स्थिति रिपोर्ट है ये तो हर एक दो साल में जारी किया जाता है, ठीक है, और ये इस श्रेणी की सोलहवीं रिपोर्ट है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये हर एक दो साल में जारी किया जाता है और किसके द्वारा, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है और उन्नीस सौ सतासी से स्टार्ट किया गया है। तो उन्नीस सौ सतासी से हर दो बार जोड़ लीजिए तो ये हो जाएगा सोलहवीं बार इसका प्रकाशन किया गया है, ठीक है। इससे एक चीज़ और याद रखिएगा, वन स्थिति रिपोर्ट 2019 से एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जा, जा चुका है कि सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले राज्य कौन है। तो सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले अगर राज्य पूछेगा तब तो आंसर हो जाएगा मिजोरम, लेकिन अगर पूछेगा सर्वाधिक वन क्षेत्रफल में कहाँ है तब आंसर हो जाएगा एमपी में। एक और क्वेश्चन इससे बनता है कि सर्वाधिक वन में वृद्धि किस राज्य में हुई है, तो सर्वाधिक वन में वृद्धि हुई है कर्नाटका में। अगर परसेंटेज पूछेगा सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य तब आंसर हो जाएगा मिजोरम, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य तब हो जाएगा मध्य प्रदेश, और सर्वाधिक वृद्धि किस राज्य में हुई है तब हो जाएगा आंसर कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है बिहार में सर्वाधिक सिंचित भूमि वाला राज्य कौन सा है। तो बिहार में जो सर्वाधिक सिंचित भूमि वाला जो राज्य है, जिला पूछ रहा है, सॉरी, बिहार में सर्वाधिक सिंचित भूमि वाला जिला कौन है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शेखपुरा। शेखपुरा जो है वो सर्वाधिक सिंचित भूमि वाला जिला है। और अगर न्यूनतम सिंचित वाला भूमि वाला जिला पूछ ले तब तब हो जाएगा आंसर जमुई। जमुई जो है वो न्यूनतम भूमि सिंचित भूमि वाला जिला है। और अगर नहर सिंचाई में अग्रणी जिला पूछ ले तब हो जाएगा रोहतास जो है वो नहर सिंचाई में पहले नंबर पे है। और नहर सिंचाई में न्यूनतम पूछ ले तब हो जाएगा मुजफ्फरपुर। और नलकूप द्वारा सर्वाधिक पूछे तब आंसर हो जाएगा पटना। तो ये सब चारों पांचों याद रखिएगा। सर्वाधिक सिंचित भूमि वाला जिला पूछे तब शेखपुरा, न्यूनतम सिंचित भूमि वाला जिला पूछे तो जमुई, नहर सिंचाई में अग्रणी जिला पूछे तो रोहतास, नहर द्वारा न्यूनतम सिंचाई जिला पूछे तो मुजफ्फरपुर, और नलकूप द्वारा सर्वाधिक सिंचाई पूछे तब हो जाएगा पटना पहले नंबर पे, किशनगंज दूसरे नंबर पे और समस्तीपुर तीसरे नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था। और फिर 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से इसे स्वीकार कर लिया गया था, ठीक है। और संविधान सभा के द्वारा जब इसको स्वीकृति दे दी गई थी तो इसी के स्वीकृति के पश्चात संविधान रचना के विभिन्न पहलुओं से निपटने हेतु विभिन्न समितियों की नियुक्ति की गई थी, जैसे कि प्रारूप समिति, ऐसे बहुत सारी समितियों का गठन किया गया था। क्लियर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty one. Question number twenty one क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारत के नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों को भी प्राप्त है? तो भारत के नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों को जो प्राप्त अधिकार है वो है अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद इक्कीस। अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद इक्कीस क्या है? अनुच्छेद चौदह है समता का अधिकार और अनुच्छेद इक्कीस है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। ये जो चौदह और इक्कीस अनुच्छेद है ये भारत के नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों को भी प्राप्त है। बाद बाकी अनुच्छेद पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस ये सब जो अनुच्छेद हैं ये सब मौलिक अधिकार के अंतर्गत हैं और ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या सात से घटाकर छह कर दी गई थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चौवालीसवां संविधान संशोधन। चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ कब था? नाइनटीन सेवेंटी एट में। और चौवालीसवां संविधान संशोधन में के द्वारा मूल अधिकारों सूची से एक मूल अधिकार को हटा दिया गया था और कौन था वो? संपत्ति का अधिकार। और संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार सूची से हटाकर संविधान के भाग बारह में अनुच्छेद तीन सौ क के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया था। और फिर अभी वर्तमान में मूल अधिकार, मूल अधिकारों की संख्या कितनी हो गई है? छः हो गई है। क्लियर है? साथ ही साथ याद रखिएगा, और अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं, अगर हम चौबीसवें संविधान संशोधन की बात करते हैं तो चौबीसवां संविधान संशोधन हुआ है उन्नीस सौ इकहत्तर में, और ये गोलकनाथ के मामले में उत्पन्न स्थिति के संदर्भ में ये संशोधन हमें बताता है। बयालीसवां संविधान संशोधन की बात करते हैं तो ये है उन्नीस सौ छिहत्तर में, और इसी को हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के भी नाम से जानते हैं। और इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट है वो है मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था और प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे। अगर हम बात बावनवां संविधान संशोधन की करते हैं तो ये हुआ है उन्नीस सौ पचासी में, और इसमें दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया जिसके अंतर्गत दल बदल संबंधी प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि धन विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, तो धन विधेयक को केवल लोकसभा में पुनर्स्थापित किया जा सकता है, ये सही है। धन विधेयक लोकसभा द्वारा अस्वीकृत होने पर सरकार को त्याग देना पड़ सकता है, ये भी सही है। राज्यसभा में इसे अधिकतम तीन माह तक रोका सकता है, ये गलत है। राज्यसभा में इसको यानी उच्च सदन की बात कर रहा है तो उच्च सदन यानी राज्यसभा में इसे अधिकतम चौदह दिनों के लिए रोका जा सकता है। यहाँ तीन माह लिखा हुआ है तो ये गलत है। धन विधेयक को लोकसभा में पेश करने से पूर्व राष्ट्रपति से अनुमति लेनी पड़ती है, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और अगर हम बात धन विधेयक की करते हैं तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ दस में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। इसे केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है, पेश करने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति लेनी पड़ती है और इसे राज्यसभा सिर्फ और सिर्फ मतलब अधिकतम चौदह दिनों तक रोक सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है निम्नलिखित में से वह कौन सा समिति है जिसमें केवल लोकसभा के सदस्य ही सम्मिलित होते हैं। तो देखिए अगर हम बात लोक लेखा समिति की करते हैं तो लोक लेखा समिति से याद रखिएगा कि लोक लेखा समिति में कितने मेंबर होते हैं। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिसमें 15 लोकसभा से होते हैं और 7 राज्यसभा से होते हैं। अगर हम बात प्रकलन समिति के करते हैं तो इसमें 30 सदस्य होते हैं और ये तीसों के तीसों सदस्य लोकसभा से होते हैं। अगर हम सार्वजनिक उद्यम समिति की बात करते हैं तो सार्वजनिक उद्यम समिति में भी 22 सदस्य होते हैं, जिसमें 15 लोकसभा से होते हैं और 7 राज्यसभा से होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकलन समिति में सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के ही सदस्य होते हैं, 30 सदस्य जो होते हैं वो लोकसभा के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है सार्वजनिक महत्व के किसी विषय पर राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से सलाह मांगता है, यह सलाह राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मानता है? तो यह सलाह जो है वो राष्ट्रपति जो है वो अनुच्छेद 143 के तहत मांगता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और ये एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो सलाह देगा वो उसको मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं होगा। राष्ट्रपति चाहे अपने विवेकानुसार उसको मान भी सकता है और अपने विवेकानुसार उसे नहीं भी मान सकता है। मतलब वो न्याय तो सलाह तो लेगा, लेकिन उस सलाह को मानने के लिए राष्ट्रपति जो है वो बाध्य नहीं होता है। और ऑप्शन की बात करते हैं तो अनुच्छेद 243 जो है वो पंचायती राज से संबंधित है, अनुच्छेद 169 जो है वो विधान परिषद से संबंधित है और अनुच्छेद 145 जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाही से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है संसद द्वारा दल बदल विरोधी कानून किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये भी हम लोग देखें, दल बदल विरोधी कानून जो है वो 1985 में पारित किया गया था और बावनवां संविधान संशोधन 1985 में ही 10वीं अनुसूची को जोड़ा गया और उसी के अंदर दल बदल संबंधित विधेयक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1985। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है जिला नियोजन समिति की चर्चा संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अगर जिला नियोजन समिति मतलब कमेटी फॉर डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग की बात कर रहा है तो कमेटी फॉर डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग जो है उस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है राष्ट्रपति अध्यादेश कब जारी करता है? तो राष्ट्रपति अध्यादेश कब जारी करता है? तो इस क्वेश्चन जब दोनों संसद में मतभेद हो, नहीं। जब कोई विधेयक संसद में एक वर्ष से अधिक समय से विचाराधीन हो तब नहीं। जब संसद का अधिवेशन नहीं चल रहा है तभी राष्ट्रपति जो होता है वो अध्यादेश जारी करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए अगर हम बात राष्ट्रपति के ये अध्यादेश की बात करते हैं तो ये एक तरह से संसद द्वारा पारित कानून के समान ही होता है ये अध्यादेश, और अनुच्छेद 123 के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। क्लियर है, याद रखिएगा अनुच्छेद 123। राष्ट्रपति से रिलेटेड कुछ और अनुच्छेद भी याद रखिएगा जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, आप लोग कहीं नोट डाउन कर लीजिए। अनुच्छेद 52 जो है राष्ट्रपति का पद, अनुच्छेद 53 जिसमें है राष्ट्रपति की शक्ति और कार्य का विवरण, अनुच्छेद 54 जिसमें है राष्ट्रपति का निर्वाचन, अनुच्छेद 61 जिसमें है महाभियोग, अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति, अनुच्छेद 85 लोकसभा विघटन की शक्ति पीएम की सलाह पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर, और अनुच्छेद 123 जिसमें राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29। Question number 29 कह रहा है निम्न में से वरीयता क्रम का सही पहचान करें। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और राज्यपाल। ठीक है, और इसके बाद फिर आएगा भूतपूर्व राष्ट्रपति, राज्यपाल के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 30। Question number 30 कह रहा है भारत नेट योजना के तहत किस तिथि तक देश के सभी गांवों को वाईफाई से जोड़ने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मार्च 2020 तक। ठीक है, भारत नेट योजना जो है ये इसके अंतर्गत अढ़ाई लाख किलोमीटर तक तार बिछाने का, फाइबर ऑप्टिक्स बिछाने का कार्य किया जाएगा। पहले इस योजना का नाम भारत नेट योजना नहीं था, सबसे पहले इस योजना का नाम रखा गया था ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन नेटवर्क। ठीक है जी, और फिर इसको बाद में बदलकर भारत नेट योजना कर दिया गया है। इसमें सभी गांवों को वाईफाई से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें कि जो ब्रॉडबैंड स्पीड होगा वो 2 से लेके 20 एमबीपीएस तक होगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number 31। Question number 31 कह रहा है रेड डाटा बुक किस संगठन के द्वारा जारी किया जाता है। तो रेड डाटा बुक जो है वो जारी किया जाता है आईयूसीएन के द्वारा। आईयूसीएन क्या है? आईयूसीएन है international union for conservation of nature. ठीक है, और ये 1969 से आईयूसीएन जो है वो 1969 से रेड डाटा बुक को पब्लिश कर रहा है। आईयूसीएन की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है स्विट्जरलैंड में, और इसका जो गठन है वो हुआ था 1948 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32। Question number 32 कह रहा है 19वें एशियाई खेल वर्ष 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा। तो 19वें एशियाई खेल की बात करते हैं तो देखिए जो खेल होगा वो एक पीछे वाला और एक आगे वाला आपको याद रखना होगा। तो 18वां जो एशियाई खेल हुआ था वो 2018 में हुआ था और जाकर्ता इंडोनेशिया में हुआ था। 19वां एशियाई खेल जो है वो 2022 में होंगिन चाइना में होगा, और जो 20वां एशियाई खेल है वो 2026 में जापान में होगा। तो ये 19वां की बात कर रहा है तो 19वां होगा चाइना में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Question number 33 कह रहा है वर्तमान में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति कौन है। तो वर्तमान में जो अफगान के अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हैं उनका नाम है अशरफ गनी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। बीन भीत की अगर बात करते हैं तो बीन भीत जो है वो म्यांमार के राष्ट्रपति हैं। इब्राहिम मोहम्मद सोली की अगर बात करते हैं तो ये मालदीव के राष्ट्रपति हैं, और हसन रूहानी ईरान के राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात विश्व पर्यावरण दिवस की करते हैं तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस की बात करते हैं तो ये मनाया जाता है 7 जून को, और जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 35। Question number 35 कह रहा है किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में उम्मीद पहल का शुभारंभ किया गया है। अगर हम बात उम्मीद की करते हैं तो उम्मीद के फुल फॉर्म से ही पता चल जाएगा। उम्मीद ये है U double M I D. उम्मीद का फुल फॉर्म होता है unique methods of management and treatment of inherited disorders. ठीक है, इसको सितंबर 2019 में स्टार्ट किया गया था डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा और केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये जनरली नवजात शिशुओं से संबंधित अनुवांशिक बीमारियों से निपटने के लिए स्टार्ट किया गया था। Question number thirty six, question number thirty six कह रहा है मुद्रास्फीति से निम्न में से कौन सा वर्ग लाभ की स्थिति में रहता है? तो मुद्रास्फीति से देखिए उत्पादक लाभ में रहता है, लाभ की स्थिति में रहता है, ऋणी भी जो है वो लाभ की स्थिति में नहीं रहता है। परिवर्तनशील आय समूह रहता है, ऋण दाता भी रहता है, लेकिन जो ऋणी है वो नहीं रहता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट थ्री एंड फोर, यानी option number D. Next question है हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है निम्न में से कौन मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण है? देखिए मौद्रिक नीति यानी जो अब मॉनेटरी पॉलिसी है आरबीआई की, उसमें दो तरह की उपकरण होते हैं, एक क्वांटिटेटिव और एक क्वालिटेटिव। ठीक है, यहाँ बात कर रहा है मात्रात्मक उपकरण की, तो मात्रात्मक उपकरण कौन है? ठीक है, तो मात्रात्मक उपकरण की अगर बात करते हैं तो एसएलआर, सीआरआर, बैंक दर, खुले बाजार की क्रियाएं, ये सब मात्रात्मक उपकरण है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, SLR, bank दर, सीआरआर, खुले बाजार की क्रियाएं, ये सब क्या है, मात्रात्मक उपकरण है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एसएलआर से याद रखिएगा, एसएलआर का फुल फॉर्म होता है saturated liquidity ratio, CRR का होता है cash reserve ratio. Next question है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है यूके सिन्हा समिति निम्न में से किससे संबंधित है? यूके सिन्हा जो समिति है वो एमएसएमई सेक्टर से संबंधित है, जो micro small and medium enterprises sector है हमारा, वो यूके सिन्हा जो समिति है वो आठ सदस्यीय समिति थी और जो एमएसएमई की फ्रेमवर्क की समीक्षा करने के लिए इसका गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे यूके सिन्हा और इन्हीं के नाम पर रख दिया गया था यूके सिन्हा समिति। और ये जो यूके सिन्हा थे ये सेबी के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है केंद्रीय बजट में पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल नहीं होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निवेश जो है वो शामिल नहीं होता है। ठीक है, केंद्रीय बजट के पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत विनिवेश, विदेशी यात्रा, आंतरिक बाजार उधारी, ऋण एवं सहायता, ऋण वसूली इत्यादि ये सब शामिल होता है, लेकिन निवेश, ऋण भुगतान, ऋण वितरण पूंजीगत व्यय के अंतर्गत आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है राजकोषीय घाटा क्या है? तो राजकोषीय घाटा क्या होगा? बजटरी घाटा प्लस उधार एवं अन्य देयताएं जो होगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, राजकोषीय घाटा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one. Question number forty one कह रहा है हाइड्रोजन गैस की विसरण की गति ऑक्सीजन गैस के विसरण की गति से कितने गुना अधिक होती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार गुना हाइड्रोजन गैस की जो विसरण की गति होती है वो ऑक्सीजन गैस के विसरण से अधिक होती है। अगर हम बात करते हैं विसरण की कि विसरण होती क्या है, तो घनत्व में अंतर रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक प्रक्रिया को ही हम लोग क्या बोलते हैं, विसरण बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty two. Question number forty two कह रहा है आवर्त सारणी में वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु का आकार पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जो परमाणु का आकार है वो क्या होता है, बढ़ता है।
क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, पहला होता है प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेनियम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन समस्थानिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है उन पदार्थों के द्रव्यमांक दाब बढ़ने से क्या होता है जिसका आयतन गलने से बढ़ जाता है। तो उन पदार्थों के द्रव्यांक दाब बढ़ने से बढ़ जाता है जिसका आयतन गलने से बढ़ जाता है। एज फॉर एग्जाम्पल आप लोग मोम को देख सकते हैं, तांबा को देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है हीरा का अपवर्तनांक मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 2.417 होता है इसे। तो हीरा का होता है 2.417, ठीक है। और हीरा जो है वो पूर्ण आर्थिक परिवर्तन के कारण चमकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है निम्न में से रक्त किसका उदाहरण है? तो रक्त किसका उदाहरण है? रक्त एक कोलाइड का उदाहरण है, ठीक है। कोलाइड का मतलब जिसकी जो कोशिका का आकार है वो ten to the power minus five से लेकर ten to the power minus seven centimetre के बीच होगा, वो कोलाइड कहलाता है। एज फॉर एग्जाम्पल दूध हो गया, स्याही हो गया, रक्त हो गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number 3 colloid. Question number 47 कह रहा है सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन का प्रयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ब्यूटेन। देखिए ये क्या है, ब्यूटेन जो है वो कम दबाव पर एक तरल होता है और आ, हम एक तरल ही चाहते हैं क्योंकि इसमें एक ऐसी गैस की तुलना में प्रति इकाई मात्रा अधिक हुई ऊर्जा होती है। जब वॉल्व के माध्यम से इसको दबाव प्रेशर डाल के छोड़ते हैं तो ये तुरंत गैस में बदल जाता है और जिससे क्या होता है ये बहुत आसानी से प्रज्वलित हो जाता है, मतलब जल जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि प्याज लहसुन में गंध किस धातु के कारण होती है? तो प्याज लहसुन में जो गंध होता है वो सल्फर युक्त रसायनों के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सल्फर के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है एक हेक्साग्राम कितने के बराबर होता है? तो एक हेक्साग्राम है जो होता है टेन टू द पावर एटीन के बराबर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, ten to the power eighteen. Ten to the power twelve क्या होता है? Ten to the power twelve होता है tera, ten to the power fifteen होता है पेटा और ten to the power minus eighteen होता है एटो। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 50, सॉरी क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि जब हम तैरते हैं तो किसी नदी या तालाब में न्यूटन की कौन सी गति कार्य करती है? देखिए जब हम तैरते हैं तो न्यूटन की तीसरी गति काम करती है। न्यूटन की तीसरी गति का जो नियम है वो ये कहता है कि every action have equal and opposite reaction, मतलब हम जितने फोर्स आगे लगाते हैं उतना ही वो हमें पीछे लगता है। जैसे देखते होंगे कि नदी या तालाब में जब हम तैरते हैं तो तैरते समय हम लोग जो हाथ फेंकते हैं वो धारा के विपरीत डायरेक्शन में फेंकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है प्रथम गति के नियम को क्या कहते हैं। प्रथम गति नियम को क्या कहते हैं? ये न्यूटन के प्रथम गति नियम को हम लोग गैलीलियो का नियम कहते हैं या फिर जड़त्व का नियम कहते हैं। तो गैलीलियो का भी नियम हो जाएगा और जड़त्व का भी नियम हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, A plus B दोनों। अगर हम लोग प्रथम गति की बात करते हैं तो प्रथम गति हमारा ये कहता है कि कोई चीज़ अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, कोई चीज़ अगर मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहता है, जब तक कि हम उस पर कोई बाहरी बल नहीं अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है उपग्रह का परिक्रमण काल किस पर निर्भर करता है। तो उपग्रह का जो परिक्रमण काल है वो द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, द्रव्यमान पर निर्भर करता है। द्रव्यमान पर नहीं निर्भर करता है, बाद बाकी चाल, त्वरण और घनत्व पर क्या करता है, निर्भर करता है, लेकिन द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है किसी आदर्श तरल की श्यानता कितनी होती है। श्यानता यानी विस्कोसिटी पूछ रहा है आपसे। तो किसी भी आदर्श तरल की जो विस्कोसिटी होता है वो कितना होता है, जीरो होता है, शून्य होता है। और ये आप लोग को पता ही होगा कि विस्कोसिटी हम लोग किससे मेजर करते हैं, विस्कोमीटर से हम लोग विस्कोसिटी को मेजर करते हैं, मापते हैं। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है निम्न में से किस विद्युत चुंबकीय तरंग का बेधन क्षमता सबसे अधिक होता है। तो सबसे ज्यादा बेधन क्षमता किसका होता है, गामा किरणें का होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। गामा किरणें से एक चीज और याद रखिएगा, गामा किरणें के खोजकर्ता का नाम क्या था? गामा किरणें के खोजकर्ता का नाम था Paul Villard. Question number 55 कह रहा है किसी वस्तु के ताप निम्न में से कितना से कम नहीं हो सकता है। तो किसी वस्तु का जो ताप है, देखिए अगर हम बात करते हैं सैद्धांतिक रूप से, तो सैद्धांतिक रूप से क्या होता है कि अधिकतम ताप की तो कोई सीमा नहीं है, परंतु न्यूनतम ताप की एक सीमा है जो कि है कि किसी वस्तु का जो ताप है वो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस से कम नहीं हो सकता है, और इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, परम शून्य ताप भी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, minus two hundred and seventy three degree Celsius. Question number 56 कह रहा है जीव द्रव का लगभग कितना प्रतिशत भाग जल होता है। तो जीव द्रव का लगभग 80% भाग जल होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जीव द्रव होता क्या है, कोशिका के कोशिका झिल्ली के अंतर्गत अंदर संपूर्ण पदार्थ को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जीव द्रव कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है प्रोकैरियोटिक कोशिका की कोशिका भित्ति बनी होती है। तो प्रोकैरियोटिक सेल की बात, प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात कर रहा है, तो प्रोकैरियोटिक कोशिका की जो कोशिका भित्ति होती है वो प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट दोनों। ठीक है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे प्रोकैरियोटिक की जगह यूकैरियोटिक का, तो यूकैरियोटिक की जो कोशिका होती है वो सेलुलोज से बनी हुई होती है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है अर्धसूत्री वन विभाजन में सबसे लंबी प्रावस्था कौन सी होती है। तो अर्धसूत्री वन विभाजन की चार अवस्थाएं होती है। वो अवस्था है prophase first, metaphase first, anaphase first और टेलोफेज फर्स्ट, जिसमें सबसे लंबी जो प्रावस्था होती है वो होती है प्रोफेज फर्स्ट। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि प्रदूषण का सर्वोच्च सूचक निम्न में से कौन है। तो प्रदूषण का जो सर्वोच्च सूचक है वो है एसओ टू। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 सुमेलित करने कह रहा है, तो इसमें जो दम्मा है वो किसके साथ मैच करेगा? दम्मा जो है वो मैच करेगा एस्परजिलियस फ्यूमिगेटस के साथ। खाज की अगर हम बात करते हैं तो खाज मैच करेगा एकरस केपिटस के साथ। गंजापन की अगर हम बात करते हैं तो गंजापन मैच करेगा किसके साथ? टीनिया कैपिटस के साथ। और एथे, एथलीट फुट किसके साथ मैच करेगा? टीनिया पेडिस के साथ। तो अब इसको आप लोग मैच कर लीजिएगा तो ए आज जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये भी बड़े आराम से इसको सीक्वेंस है मैं आप लोग फॉलो कर लीजिएगा, सही है इसका बनाइएगा तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा option number C. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 62। देखिए क्वेश्चन नंबर अगर 62 की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 62 में सीरीज है और सीरीज ये इस फॉर्म में है, 1 का क्यूब प्लस में 1 लिख दिया है तो 2 है, फिर है 3 का क्यूब प्लस में 3, हाँ इसके बाद है फिर देखिए 1 का क्यूब प्लस में 1 तो ये हो जाएगा 2, उसके बाद 2 का क्यूब प्लस में 2 तो हो गया 10, उसके बाद 3 का क्यूब प्लस में 3 तब हो गया 30, इसी तरह से 4 का क्यूब प्लस में 4, 5 का क्यूब प्लस में 5 और 6 का क्यूब प्लस में 6 कर दीजिएगा तब हो जाएगा 222। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन असंगत है। तो देखिए मेमना, साबक और बछड़ा, ये तीनों क्या है, ये जानवरों के छोटे बच्चे को कहा जाता है, और हिरन क्या है, एक संपूर्ण कंप्लीट एक बड़ा जानवर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हिरन। क्वेश्चन नंबर 64, ये परस्पर बदल के देख लीजिएगा कौन होता है, ये सब क्वेश्चन आराम से इजीली बना लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 65। 65 जो डाइस का क्वेश्चन है ये भी मैं आप लोगों को करने के लिए ऑलरेडी पहले के सेट्स में बता चुका हूँ। इसको कीजिएगा, जो कॉमन है इन दोनों में एलिमेंट उसको उसके साथ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिख दीजिएगा और जो जिसके सामने होगा वही उसका आंसर होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Question number 66, देखिए 66 कैसे लिखा हुआ है, ये किया गया है 9 इंटू में 3 प्लस में 1, 9 3 जा 27, 27 प्लस 1 28 और 28 आया। अब फिर 28 क्या किया है, 28 3 जा 84 और प्लस में 1 85। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन इसी इंटू में 3 प्लस में 1 का सीक्वेंस बन रहा है, जैसे 16 16 3 जा 48 और 48 प्लस 1 49 और इसी तरह से 49 3 जा कितना हो जाएगा 147 और प्लस में 1 148। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 148, यानी option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 67। 67 में ट्रायंगल काउंट करने का रहा है, ट्रायंगल काउंट कीजिएगा तो आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 22, यानी ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty eight. Question number sixty eight कह रहा है एक कमरा जो है वो 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबा और 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़ा है। इसके फर्श पे कम से कम कितनी वर्गाकार टाइल्स लगेंगी? देखिए ये 15 मीटर 17 सेंटीमीटर है, इसको हम लोग ये लिख सकते हैं ना, इसकी जो लंबाई है वो 1517 सेंटीमीटर है और जो चौड़ाई है वो 902 सेंटीमीटर है। ठीक है, अब वर्गाकार टाइल्स निकालना होता है तो हम लोग कुछ नहीं करते, लंबाई और चौड़ाई का हम लोग एच सी एफ निकाल लेते हैं, मसा निकाल लेते हैं। तो इन दोनों का मसा निकालिएगा तो आ जाएगा 42, महत्तम समावर्तक 41 आ जाएगा। और फिर नंबर ऑफ टाइल्स यहाँ पूछ रहा है, तो नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए क्या होता है, कमरे का क्षेत्रफल और बटा में टाइल का क्षेत्रफल। तो कमरे का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, 1517 इंटू में 902 और टाइल्स का क्षेत्रफल हो जाएगा 41 इंटू में 41। इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो सॉल्व करने के बाद आंसर आ जाएगा 814, 814, यानी option number C. Next question है question number 69। Question number 69 कह रहा है एक संस्था के 40% कर्मचारी मैट्रिक हैं, शेष का 50% स्नातक और तथा इनमें से शेष 180 कर्मचारी जो है वो स्नातकोत्तर हैं, तो कितने कर्मचारी स्नातक हैं यही पूछ रहा है। देखिए मान लीजिए कि जो कर्मचारी हैं वो हैं 100, टोटल कर्मचारी कितने हैं, मान लीजिए कि 100 हैं, या फिर आप एक्स मान के भी बना सकते हैं। 100 कर्मचारी में से 40% मैट्रिक पास हैं, यानी 40 कर्मचारी जो है वो मैट्रिक पास है। अब बचा कितना, 60। अब बचे का 50% यानी बचा का 50% 30 जो है वो स्नातक है, तो बाद बाकी 180 कर्मचारी, यानी तो बचे कितना, अगर हम 30 माने तो 30 बराबर हो जाएगा 180, तो पूछ कितना रहा है कि 30 ही बराबर इसके वैल्यू, तो यानी 180 हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप चाहिए तो एक्स मान के भी बना सकते हैं, 100 मान के भी बना सकते हैं। एक्स और 100 मानने में यही डिफरेंस होता है कि जहां अगर कुछ प्लस या माइनस लिख दे तो प्लस या माइनस की बात अगर आ जाती है तो वहाँ हम लोग 100 नहीं मान सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ एक्स मान सकते हैं। लेकिन अगर मल्टीप्लाई और डिवीजन की बात कर रहा है तो वहाँ हम लोग एक्स भी मान सकते हैं और 100 भी मान सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब है next question, question number 70। Question number 70 कह रहा है एक टंकी के 3/4 भाग में पानी भरा हुआ है, 21 लीटर पानी निकाल देने से टंकी का 2/5 भाग भरा रहता है। 3/4 भाग में पानी भरा हुआ है, ठीक है, और इसमें से 21 लीटर हम पानी निकाल देते हैं तो देखिए तो तब फिर 2/5 भाग बच जाता है, तो 3/4 माइनस में 2/5 कीजिएगा तो 7/20, और यही 7/20 के बराबर कितना हो गया, 21 दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा 60 लीटर, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 71। Question number 71 दिया हुआ है ए और बी और सी की वैल्यू दी है, तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equal to पूछ रहा है। देखिए आप लोग पढ़े होंगे कि A plus B plus C equal to अगर जीरो हो जाएगा तब क्या होगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to भी जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो A plus B plus C equal to यहाँ जीरो हो जा रहा है, तो इस पूरे के बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 72। Question number 72 कह रहा है तीन व्यक्ति एक वृत्ताकार मैदान में चारों ओर एक ही बिंदु पर एक साथ दौड़ना आरंभ करते हैं तथा चक्कर पूरा करने में क्रमशः 15 1/6 second, 16 1/4 second and 18 2/3 second लेते हैं, तो कितने समय बाद वो पुनः मिलेंगे। ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो आपको कुछ नहीं करना होता है, एलसीएम निकाल देना होता है। और एलसीएम निकालने के लिए आप लोग फ्रैक्शन के एलसीएम निकालने के लिए पढ़े होंगे कि ऊपर वाले का एलसीएम निकाल देते हैं और नीचे वाले का हम लोग क्या निकाल देते हैं, एचसीएफ निकाल देते हैं, मतलब मसा निकाल देते हैं। तो ऊपर इस तीनों को अगर आप ऊपर वाले पार्ट को एलसीएम निकाल दीजिए और नीचे वाले को हम लोग क्या निकाल देंगे, एचसीएफ निकाल देंगे, तो आंसर जो आ जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तीन हज़ार छः सौ चालीस सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy three. Question number seventy three कह रहा है यदि बारह व्यक्ति किसी कार्य के तीन बटा पाँच भाग को दस दिन में पूरा कर सकते हैं तो कितने व्यक्ति पूरे कार्य को बीस दिन में पूरा कर सकेंगे। तो इसको आप लोग आराम से बना सकते हैं, ट्वेल्व इंटू में टेन इंटू में वन और अपॉन में एक्स इंटू में ट्वेंटी इंटू में थ्री, इसको कैंसिल आउट कर लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा दस व्यक्ति, यानी option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर। सेवेंटी फोर कह रहा है नितिन के वेतन में दो हज़ार रुपये वृद्धि करने पर यह बारह हज़ार हो जाती है, तो उसके वेतन में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है। तो देखिए नितिन के वेतन दो हज़ार वृद्धि करने पर बारह हज़ार हो जाती है, यानी पहले उसकी वेतन दस हज़ार थी और अब बढ़ के बारह हज़ार हो गया है, तो दो हज़ार बढ़ा है कितने पे, दस हज़ार पे, और इंटू में हंड्रेड, इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट आपका आंसर आ जाएगा option number A. Next question है question number seventy five. Question number seventy five कह रहा है एक वृत्त जिसका ओ केंद्र है कि जीवा ए बस बी सी समकोण ई पर प्रतिच्छेद करती है और angle O A B equal to twenty five degree है, तो angle E B C equal to क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन के लिए आपको डायग्राम की जरूरत पड़ेगी। ये सपोज कर लीजिए कि सर्कल है, ये कुछ ऐसा, इसका ये सेंटर होगा, इसका ये सेंटर हो गया ओ, क्लियर है। इसको हम लोग मान लिए ए, इसको मान लिए बी, इसको मान लिए ओ, ठीक है। अब यहाँ से आया हुआ है, ठीक है, और एक आया हुआ है यहाँ से, ठीक है। तो डायग्राम थोड़ा सही से नहीं बना है और ये एक इसको मैच किया हुआ है, ठीक है। यहाँ मान लीजिए सी, इसको मान लीजिए इस वाले पॉइंट को ई, इसको मान लीजिए डी। अब देखिए, अब इस क्वेश्चन को बनाइए, बन जाएगा। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, angle O A B, O A B ये वाला दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव डिग्री। अब देखिए तो ये और ये लाइन बराबर है क्योंकि रेडियस है, तो जब ये वाला एंगल 25 है तो ये वाला भी एंगल 25 होगा। अब जब ये 25 है, ये 25 है और sum of all angles of triangle is 180 degree, तो ये वाला कितना होगा, 130 हो जाएगा। अब जब ये एंगल 130 डिग्री हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल मतलब ए सी बी कितना हो जाएगा, ए सी बी 65 डिग्री हो जाएगा। अब जब ए सी बी 65 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, अगर हम बात ए सी बी की करते हैं तो ए सी बी सिक्सटी फाइव और ये तो 90 डिग्री दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो ये 90 डिग्री और प्लस में 65 डिग्री और इसको 180 में से माइनस कर दीजिएगा तब आंसर आ जाएगा 25 डिग्री, यानी option number B. Next question है question number seventy six. Question number seventy six कह रहा है कोई दुकानदार 200 की क्रय मूल्य वाली वस्तु पर कितना अंकित मूल्य तय करे ताकि 25 परसेंट का बट्टा देने के उपरांत उसे पैंतीस परसेंट का लाभ प्राप्त हो। मान लीजिए कि अंकित मूल्य जो है वो उसका एक्स रुपया है, तो एक्स इंटू में सेवेंटी फाइव अपॉन में हंड्रेड इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू हंड्रेड इंटू में थर्टी फाइव अपॉन में हंड्रेड। इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो एक्स बराबर आ जाएगा कितना थ्री सिक्सटी, यानी option number D. Next question है question number seventy seven. Question number seventy seven कह रहा है एक सीरीज है उसकी अगली संख्या आपसे पूछ रहा है, तो ये सीरीज है वो इसी तरह से लिखा हुआ है जैसे पहले था, वन का क्यूब प्लस में वन, ठीक है, टू का क्यूब प्लस में वन, थ्री का क्यूब प्लस में वन, फोर का क्यूब प्लस में वन, इसी तरह से सिक्स का क्यूब प्लस में वन, तो दो सौ सोलह एक दो सौ सत्रह, यानी option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy eight. Question number seventy eight कह रहा है ए बराबर one by four B, B बराबर one by two by C. देखिए ए बराबर दिया हुआ है वन बाई फोर बी, ठीक है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं A ratio B is equal to one ratio four. फिर दिया हुआ है B is equal to one by two C, B is equal to one by two C, तो इससे भी हम लोग लिख सकते हैं B ratio C is equal to one ratio two, लिख सकते हैं ना। अब जब A ratio B equal to one ratio four दिया हुआ है, B ratio C is equal to one ratio two दिया हुआ है, तो ए बी सी देखिए क्या दिया हुआ है, इससे हम लोग लिख सकते हैं ना A ratio B is equal to one ratio four दिया हुआ है और B ratio C is equal to one ratio two दिया हुआ है। तो ए बी सी निकालने के लिए हमसे पूछ रहा है, तो ए और बी वन रेशियो फोर हो गया, ये वन बाई टू हो गया। अब खाली जो जगह उसके बगल वाले से भर दीजिए, अब इसको मल्टीप्लाइड कर दीजिए तो ये हो जाएगा one ratio four ratio eight. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question है question number seventy nine. Question number seventy nine देखिए थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन कह रहा है ए बी सी का औसत वजन एट्टी फोर किलोग्राम है, अगर डी को भी मिला दिया जाए तो वजन अस्सी किलोग्राम बढ़ जाता है, ये गलत लिखा हुआ है। अगर डी को भी मिला दिया जाए तो औसत वजन अस्सी किलोग्राम हो जाता है, ये क्वेश्चन है। औसत वजन अस्सी किलोग्राम हो जाता है। यदि एक व्यक्ति ई है जिसका वजन डी से तीन किलोमीटर ज़्यादा है, एक ही जगह आ जाए तो बी सी डी ई का औसत वजन सेवेंटी नाइन किलो हो जाता है, तो ए का वजन ज्ञात कीजिए। देखिए A plus B plus C का औसत वजन 84 दिया हुआ है तो टोटल हो जाएगा 84 इंटू में थ्री तो दो सौ बावन। उसके बाद A plus B plus C D का हो जाएगा 80 और चार लोग हैं तो टोटल हो जाएगा 320। तो यहाँ से डी का निकल जाएगा कितना, 68। अब जब डी का 68 निकल गया तो ई उससे तीन के जी ज़्यादा है तो ई का हो जाएगा 71, ठीक है। अब इसी तरह से B plus C plus D E का 79 औसत दिया हुआ है तो टोटल हो जाएगा 316। फिर इन दोनों को माइनस कर लीजिएगा तब यहाँ से वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C 75। Next question है question number eighty. Question number eighty कह रहा है कोई धनराशि साधारण ब्याज की किसी दर पर तीन परसेंट के लिए उधार दी जाती है, यदि उसे दो दशमलव पाँच परसेंट वार्षिक अधिक दर पर उधार दिया जाए तो पाँच सौ चालीस रुपये अधिक ब्याज हो जाता है। देखिए इसको कुछ नहीं है, पी इंटू में आर कितना है, आर जितना भी उससे दो पॉइंट फाइव परसेंट ज़्यादा है, इंटू में थ्री अपॉन में हंड्रेड इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, सॉरी इज इक्वल टू करें माइनस, माइनस कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा P into R into three upon में हंड्रेड, और ये किसके बराबर होगा, पाँच सौ चालीस रुपये के बराबर होगा। यहाँ से सॉल्व कर दीजिएगा तो पी की वैल्यू नहीं आ जाएगी, पी की वैल्यू आ जाएगा सेवेंटी टू हंड्रेड, यानी ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number eighty one. Question number eighty one कह रहा है पलासी का युद्ध कब हुआ था। तो पलासी का युद्ध कब हुआ था, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात पलासी के युद्ध की करते हैं चलिए, प्लासी का युद्ध हुआ था तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। मुर्शिदाबाद के दक्षिण में 22 मीटर दूर नदिया जिले में गंगा नदी के किनारे पलासी नामक स्थान में हुआ था। इस युद्ध में हुआ क्या था, एक ओर ब्रिटिश इंडिया कंपनी की सेना थी और दूसरी ओर बंगाल के नवाब की सेना थी। कंपनी की सेना ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में नवाब सिराजुद्दौला को हरा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है महालवारी व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई थी? तो महालवारी व्यवस्था जो था वो सर्वप्रथम हॉल्ट मैकेजी के द्वारा लागू किया गया था। और इस व्यवस्था में था क्या, इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि पर ग्राम समुदाय का सामूहिक अधिकार होता था। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Holt Mackenzie. Question number 83 कह रहा है पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण कहाँ से मिलता है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना जाने कितने बार एग्जाम में पूछा गया है। तो पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण मिलता है मुझे ऐरन अभिलेख से, और ऐरन अभिलेख यानी भानुगुप्त, ठीक है, भानुगुप्त के ऐरन अभिलेख से प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Question number 84 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है यदि किसी अर्थव्यवस्था में भंडारण एवं वितरण की सुविधा में कमी हो और इसके कारण मूल्यों में बढ़ोतरी हो जाए तो वह यह स्थिति क्या कहलाएगी? तब जो ये स्थिति है वो कहलाएगी संचालनात्मक मुद्रास्फीति, यानी option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने इक्ता प्रणाली की शुरुआत की? तो इक्ता प्रणाली की शुरुआत किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। इल्तुतमिश कब से कब शासन किया था? 1211 से लेकर 1236 तक इन्होंने शासन किया था। और इसने तुर्क के चिहलगानी की भी स्थापना की थी और इसने शुद्ध अरबी के सिक्के भी जारी किए थे। और इसको क्या बोला जाता है? इल्तुतमिश को मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो वर्ष 1875 में उन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, बिल्कुल सही है। उन्हें भारत का मार्टिन लूथर किंग का मार्टिन लूथर कहा जाता है, ये भी सही है। उन्होंने वर्ष 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, ये गलत है, क्योंकि 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना तो हुई थी लेकिन दयानंद सरस्वती के द्वारा नहीं, ज्योतिबा फूले के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक की रचना की थी, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है बौद्ध धर्म के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए महात्मा बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में घर त्यागा, ये सही है। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए, ये भी सही है। बुद्ध का जन्म जो है वो पाँच सौ छप्पन ईस्वी पूर्व में हुआ था, ये गलत है, क्योंकि जो बुद्ध का जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी में हुआ था और उनकी जो मूर्ति थी वो चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व कुशीनगर में हुआ था। और प्रथम बौद्ध संगति भी राजगीर में हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है निम्नलिखित युद्ध को कालानुक्रम के अनुसार सजाइए। तो देखिए प्रथम है क्या, बॉन्डीवास का युद्ध। तो बॉन्डीवास का युद्ध कब हुआ था? 1760 में। प्रथम कर्नाटक युद्ध है, तो प्रथम प्रथम कर्नाटक युद्ध कब से कब हुआ था? 1746 से लेकर 1748 तक। उसके बाद है बेदरा का युद्ध, तो बेदरा का युद्ध की अगर हम बात करते हैं तो ये हुआ था 1759 में। और प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? 1767 से लेकर 69 तक हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2314।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है महाभारत का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो महाभारत का जो फारसी अनुवाद था वो अब्दुल कादिर बदुआयनी के द्वारा किया गया था और जिस कौन से शीर्षक से? रज मनानामा शीर्षक के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है वर्ष 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन को सभापतित्व किसने किया था? तो गया अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था? देशबंधु चितरंजन दास के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Chittaranjan Das. ठीक है, अगर हम बात बिहार की करते हैं तो बिहार से एक और याद रखिएगा 1912 का बांकीपुर पटना का अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता किए थे रंगनाथ नरसिंह मुघोलकर के द्वारा किया गया था। रास बिहारी घोष की बात करते हैं तो रास बिहारी घोष से याद रखिएगा ये 1907 के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे जिसमें प्रथम विभाजन हुआ था और इन्होंने उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ आठ के मद्रास अधिवेशन की भी अध्यक्षता किए थे। अबुल कलाम आजाद से याद रखिएगा कि इन्होंने 1940 से लेके लगातार 1945 छः साल तक अध्यक्ष के तौर पर रहे थे और ये कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष भी हैं। और ये जो है वीर राघवाचारी, ठीक है, वीर राघवाचारी जो है वो नागपुर के 1920 के अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे जिसमें असहयोग प्रस्ताव पारित किया गया था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? हाथी गुफा लेख, अगर हम बात कर रहे हैं हाथी गुफा अभिलेख की, हाँ ठीक है, हाथी गुफा अभिलेख की बात कर रहे हैं तो हाथी गुफा अभिलेख क्या है? सम्मिलित है, ठीक है। और जूनागढ़ अभिलेख ये भी सम्मिलित है। ऐहोल अभिलेख की बात करते हैं तो ये सम्मिलित नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐहोल अभिलेख जो है उसका संबंध स्कंदगुप्त से नहीं पुलकेशिन द्वितीय से था, ठीक है। अब प्रयाग स्तंभ लेख समुद्रगुप्त ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऐहोल अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है हुमायूं द्वारा लड़े गए चार युद्ध को क्रम से सजाइए। तो हुमायूं द्वारा देखिए लड़ा गया था सबसे पहले देवरा का युद्ध 1531 में, फिर चौसा का युद्ध 1539 में, फिर बेलग्राम का युद्ध 1540 में और सरहिंद का युद्ध 1555 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है अलबर्दी खां बंगाल का नवाब कब बना? तो अलबर्दी खां जो था वो 1739 में बिहार का सूबेदार बना था और फिर 1740 में जाके बंगाल का नवाब बन गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1740। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है महात्मा गांधी को किस व्यक्ति ने अर्धनंग फकीर कहकर संबोधित किया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा विंस्टन चर्चिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है किस शासक को उग्रसेन, एक, एकराट तथा सर्वशांत्रक आदि उपाधियों से विभूषित किया गया था? तो किसको किया गया था? नंद वंश के संस्थापक महापद्म नंद को। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है कांग्रेस के किस अधिवेशन में एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी? तो एनी बेसेंट जो थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और फिर इसके बाद बनी उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर में सरोजनी नायडू जो कि प्रथम भारतीय महिला हुई, और फिर बनी 1933 के कलकत्ता अधिवेशन में नलिनी सेन गुप्ता। यही तीन लेडीज जो हैं वो कांग्रेस की अध्यक्षता की हैं।
क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है किस घटना के बाद गांधी जी के द्वारा सहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था? तो ये लिया गया था जब चौरी चौरा कांड हुआ था 5 फरवरी 1922 को। इसी के बाद गांधी जी ने इसी से आहत होकर असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है किस पुर्तगाली गवर्नर ने ब्लू वाटर पॉलिसी नीति चलाई? तो ब्लू वाटर पॉलिसी चलाया गया था फ्रांसीसी द अल्मेडा के द्वारा। फ्रांसीसी द अल्मेडा 1505 से लेके 1509 तक शासन किया था। फिर 1509 से लेके 1515 तक कौन किया था? फिर किया था अल्फांसो डी अल्बुकर्क। और अल्फांसो डी अल्बुकर्क को ही भारत में पुर्तगीज शक्ति का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। लेकिन यहाँ बात कर रहा है ब्लू वाटर पॉलिसी की, तो ब्लू वाटर पॉलिसी किया था 1505 से लेकर 1509 तक रहा था फ्रांसीसी द अल्मेडा, और इसी के द्वारा महासागर क्षेत्र पर नियंत्रण करने हेतु ब्लू वाटर पॉलिसी की नीति चलाई गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है स्वामी विवेकानंद ने किसे शेरनी रविन्द्रनाथ टैगोर ने लोकमाता एवं अरविंद घोष ने अग्नि शिखा कहकर संबोधित किया था? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मार्गरेट नोबेल यानी सिस्टर निवेदिता, यानी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये कौन थी? ये एक आयरिश शिक्षिका थी और समाज सेविक थी और ये स्वामी विवेकानंद की शिष्या भी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 कह रहा है हर्यक वंश के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए हर्यक वंश का सबसे प्रतापी राजा बिंबिसार था, सही है। बिंबिसार ने ही सर्वप्रथम कुशल प्रशासन पर बल दिया था, ये भी सही है। बिंबिसार का राजवैद्य जीवक था, ये भी सही है। बिंबिसार जैन धर्म का अनुयायी था, ये गलत है, क्योंकि बिंबिसार जो है वो बौद्ध धर्म का अनुयायी है और इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? विनय पिटक से हमें यह ज्ञात होता है कि बिंबिसार जो था वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था। और पुराणों के अनुसार बिंबिसार ने लगभग कितने 28 वर्ष तक शासन किया था और इसने राजगृह नामक नगर की भी स्थापना की थी और उसे अपने राजधानी बनाया था। क्लियर है? चलिए, तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोगों के मार्क्स कितने आ रहे हैं वो भी आप लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching.